आज के हमारी वर्षिट है वर्षिट नमबर 5 और यह वर्षिट क्लास 7 के लिए है जिसमें हम लोग समाजिक विज्ञान भूगोल के विशे पर तर्चा करें हैं तो आज के वर्षिट में हमें मानो परियावरण के बारे में जानना है सबसे पहले हम यह जानने कि परियावरण क्या है तो परियावरण हमारे चारू और के आवरण को परियावरण कहते है और यह परियावरण कई तरह का हो सकता है वन परियावरण हो सकता है जल करने लिए देखते हैं तो कर रहा है मनुष्य से प्रयावरण के साथ पारस्पर क्रिया करता है और अपनी आवशकता के रहता है और प्रयावरण के साथ के अन्रूप बना लिया था। दो उन्होंने जिस तरह की प्रकृति थी उस तरह से अपने आपको ढाल लिया था। मतलब ज़ो ठंड पर भर ती थी तो ठंड में रह लेते थे। घर्म के लिए वो पहारों की कंद्राओं में रह और जब वर्सा होती थी तो पेड़ के नीचे छुप जाते थे उन्होंने प्रकृति के अनुसार ही अपने आपको बनाया था अपने आपको ढाल लिया था और उनका जीवन सरल था मतलब उनके जीवन में बहुत ज्यादा चीज की आउसकता नहीं थी आउसकता हैं बहुत कम करने के कई तरीके सीख लिये जैसा कि परिणाम सरफ हम लोग आई देख रहे हैं कि प्रियाबरण में कितना परिवर्टन किया और कई तरह से बदलाव करके हम उसे अपने अनुरूप बनाए उसने फसल उगाना सिखा पसु पालन करना सिखा और अर्थाई जीवन जीना सिखा पहले मनुसे खाना बदोस की जिन्दगी जीते थे अगर यहां पर कुछ दिन भोजन मिला तो कुछ दिन यहां रहे फिर यहां का जब भोजन समाप्त हो जाता था तो फिर इस जगह पर रहते थे फिर यहां का भी समाप्त होने पर इस जगह पर रहते थे इस तरह से मनुसे ने खाना बदोस की जिन्दगी छोड़ करके आगे चलके एक जगह पर एक ही जगह पर फसल उगाना सिख लिया पसु जीवन जीना सिख लिया कि मैं जहां रहूंगा एक ही जगह पर हूंगा ठिक ना और उन चीजों का व्यापार करना शुरू कर दिया जो उनकी आवसकता की चीजे थी उसको बनाने भी लगे धिरी दिरा आवसकता से आविसकार हुआ आविसकार से कर खाने बढ़े बहुत सारा उत्पादन हुआ और जब उत्पादन भढ़ा तो ब्यापार भी हुआ शुरू सुरू में जो ब्यापार होता था वह ब्यापार वस्तु बिन में प्रणाली द्वारा होता था बस्तू बिनी में पधती क्या होता है कि जब किसी बैक्ति को कोई समान खरिदना होता है तो उसके बदले में वो दूसरा समान देता है ठीक ना आज भी आप गाउं में जाएंगे तो गाउं के लोगों को जब समान खरिदना होता है तो घर से जोले में अनाज ले कर जाते हैं और दुकंदार को अनाज देते हैं और फिर दुकंदार बदले में उनको समान देता है तो यह बस्तु बिन में प्रणाली शुरू में हैं ठिकना और यह जब मुद्रा आया तो बस्तू बिन्मया प्रणाली की समस्याएं दूर हो गई बस्तू का लेंदेन बंद हो गया और पैसों से लेंदेन शुरू हो गया और उसके बाद भी सुविधा और विभिन उदेश्यों के लिए उसने खुद का एक वातावरन बनाया निम्न चिन मानो प्रयावरन के कुछ उदाहरन दिखाता है और आई हम लोग देखते हैं कि जब मानो ने लोगों के संपर्क में आना शुरू किया तो किस तरह से मानो प्रयावरन बना तो ये हैं मानो प्रयावरन का उसा हहां मानो प्रयावरन सबसे पहले क्या हुआ परिवार बना ठिक न dirig video इक जगास्ति रहने लगा परिवार के बाद समूदाय बना ठेक फिर धर्म हुआ आर्थिक स्थितियां हुई फिर शिक्षा की विवस्था बनी राजनीति की स्थिति बनी डाक्टर बने ठेक ना तो यह सब कुछ मानों ही मानों के लिए बने तो यह मानों परयावरन का लाए क्योंकि इसमें देखिए राजनीति हैं तो इसमें भी इस्थिती में मानों ही मानों के लिए काम करता है यहाँ सिख्छा है बिद्दाला है तो बिद्दाला में मानों को एस्किल्ड बनाने के लिए मतलब कि युग्य बनाने के लिए ताकि वो आगे चलके मानों के काम आ सकें उनको मानो संसाधन बनाने के लिए मानों नहीं काम करना शुरू किया, बैंक की आर्थी किस्थिती जो है, वो सब काम मानों ही कर रहे हैं, और उसके बाद है धर्म भी मानों के लिए है, समुदाय भी मानों के लिए है, परिवार में तो मानों, अगर परिवार नहीं रहेगा, तो मानौ का कोई अस्तित्व ही नहीं है उनका पालन पोचन नहीं हो पाएगा और डाक्टर नहीं रहेंगे तो हमारी चिकितसा कौन करेगा तो इस तरह से पुरा मानौविय प्रयावरण बना जो की मानौव के लिए ही काम करता है अब देखे कि मानौविय प्रयावरण में की परिस्थिती को याद कीजिए सब कुछ बंद हो गया ठिकना इस मानुए प्रयावरण के बहुत सारे पहलू बंद हो गया तो उस परिस्थिती को याद कीजिए और निमलिकित तालिका को पुरा कीजिए जैसे कहता है कि मानो प्रयावरन का वह हिस्सा जो कारे करता रहा क्या क्या कारे करता रहा तो डाक्टर कारे करते रहे पूलिस कारे करते रहे और बैंक के कर्मी कारे करते रहे और मानो प्रयावरन का वह हिस्सा जो कारे नहीं कर पाया तो यह जो हिस्सा तो इसमें विद्याले बंद हो गए, धर्म बंद हो गए, समुदाय बंद हो गए, ठिक ना, तो ये हिस्सा काम नहीं कर पाया, तो इस तरह से बच्चों हमने समझा कि मानो प्रयावरन कैसे मानों के लिए काम किया, और वो मानों के लिए बना, तो इसके साथ ही आपकी वर्सिट, वर्सि झाल झाल